नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि और आप देख रहे हैं RAVI MONITOR। दोस्तों, कंप्यूटर स्टार्ट करते वक्त एक ब्लैक स्क्रीन शो होती है जो कि आप इस साइड देख सकते हैं, Amarican Megatrends इस पे लिखा हुआ है। ये स्क्रीन आने के बाद आपका कंप्यूटर स्टार्ट नहीं होता, तो कैसे कंप्यूटर को स्टार्ट करें और किस तरीके से मैं स्टार्ट करता हूँ और कैसे ये प्रॉब्लम ठीक होती है, तो चलिए जान लेते हैं इस बारे में। और हाँ दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे कर दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों ये आ गए हम अपने डेस्कटॉप पे। यहाँ पे ये ब्लैक स्क्रीन पे ये शो हो रहा है Amarican Megatrends. इसमें मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। इसके अंदर एक चीज़ ये कह रहा है CMOS setting wrong, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे आ, वो चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे सिंपली आपको सेटअप खोलना होगा। उसके लिए क्या करेंगे, F2 या डेल दबाना होगा। F2 del दबा के ये स्क्रीन आ जाएगी। दोस्तों मैं बता दूं, मेरा ECS का मदरबोर्ड है इसलिए ये इस तरीके का दिख रहा है। आपका मदरबोर्ड अलग हो सकता है, उसके अंदर वर्क सेम ही रहेगा, आ, सिर्फ ये चीज़ अलग है। ECS के मदरबोर्ड में हमें एडवांस सेटिंग पे जाना पड़ता है, जैसे कि ये एडवांस सेटिंग, तो एडवांस सेटिंग पे चले गए। यहाँ पे आप सिंपली कुछ नहीं करेंगे, CMOS setting wrong है तो कुछ नहीं, F3 आप प्रेस करेंगे तो ये बीच में मैं आपको मैसेज दिखा देता हूँ। यहाँ पे एक मैसेज शो होएगा, ये रहा लोड ऑप्टिमाइज्ड डिफ़ॉल्ट्स। यहाँ पे सिर्फ डिफ़ॉल्ट सेटिंग होएगी और सीधा एंटर, ये ये सेव हो गई। अब F4 दबाएंगे, फिर ये जो भी सेटिंग हमने की है ये उसको सेव करने के लिए कहेगा, ठीक है, सीधा एंटर, यस। और ये हमारा कंप्यूटर हुआ ऑफ और इसके बाद हो जाएगा ऑन। इससे दोस्तों आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर इससे भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो हार्डवेयर की दिक्कत हो सकती है। इसके अंदर हार्डवेयर में एक सीमोज सेल आता है, इसका एक वो आपको चेंज करना पड़ेगा या मार्केट से करवाना पड़ेगा। अगर हार्डवेयर की प्रॉब्लम नहीं हुई तो इस तरीके से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। मेरे कंप्यूटर में क्या है दोस्तों, हार्डवेयर की प्रॉब्लम है, वही सीमोस सेल वाली, तो मुझे मेरे कंप्यूटर को बार बार ही इसी तरीके से ऑन करना पड़ता है। लेकिन अगर मैं कंप्यूटर चला रहा हूँ डायरेक्ट कुछ मतलब खाली रीस्टार्ट किया है तो वो आ, मतलब मैसेज शो नहीं होता, वो black window show नहीं होती जब तक कि मैं पावर ऑफ ना कर दूं। जब मैं पावर ऑफ करता हूँ फिर ये अगेन ये प्रोसेस करना पड़ता है। उससे पहले आप चाहे रीस्टार्ट जितनी मर्जी बार करिए, ये शो नहीं होता। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए मिलते हैं फिर किसी और एक नई वीडियो में।